तीस की उम्र तक आते आते स्किन का कोलाजन इस हद तक डिप्लीट हो जाता है कि हमारी स्किन saggy हो जाती है, लटक जाती है, ड्रूल करने लगती है और तब ख्याल आता है बोटॉक्स के इंजेक्शन का। तो आज मैं इस वीडियो पर मौजूद सभी लोगों को चैलेंज करने के लिए आई हूँ कि आज की रेमेडी अगर आपने लगातार सात दिन अपनी स्किन के लिए कर ली तो आपकी स्किन इस कदर टाइटन हो जाएगी, इस कदर हाइड्रेटेड हो जाएगी, वेल नरिश्ड हो जाएगी कि आप बोलेंगे कि भाई कहना है क्या, पहले क्यों नहीं ट्राई किया, पहले करते कैसे, मैंने शेयर ही नहीं किया था। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने के लिए आई हूँ कि इंग्रेडिएंट्स क्या हैं, कैसे इस्तेमाल करने हैं, किस प्रकार से, कब कब, कितना, क्या रिजल्ट आपको मिलने वाले हैं। तो स्टे ट्यून्ड और पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा to have the best of results for yourself. आइए बात करते हैं। Hello to my wonderful people present over here. Welcome back to the channel. I hope you all are doing wonderfully great. अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरा नाम है प्रेरणा। इस चैनल का नाम है preity prerna। बेहतरीन DIY रेमेडीज हफ्ते में तीन दिन मैं यहाँ पर शेयर करती हूँ, जिनका इस्तेमाल करके मेरा परिवार बहुत खुश है। तो अगर आप भी मेरे परिवार का, हमारी खुशियों का हिस्सा बनना चाहते हैं तो बहुत ही आसान है, बिल्कुल मुफ्त है। नीचे लाल रंग का बटन है, उसे क्लिक कर दीजिए। बगल में बेल आइकन है, अगर आप उसको क्लिक कर देते हैं तो मेरे फ्यूचर वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाएंगे और मेरे पूरे परिवार की तरह आप भी यहाँ पर हर वीडियो के साथ आ सकते हैं मैजिक को विटनेस करने के लिए। आज के वीडियो में मैं आप सभी के साथ शेयर करने के लिए आई हूँ कि कैसे घर पर मौजूद सिंपल इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल करके आप अपनी स्किन को वो टाइटनेस, वो फर्मनेस दे सकते हैं जिसकी वजह से शायद आपकी उम्र थोड़ी सी ज़्यादा दिख रही है। लेकिन before actually sharing the remedy with all of you, मैं एक चीज़ आप सभी को बताना चाहती हूँ कि एक्सरसाइजिंग का कोई भी सब्सटीट्यूट नहीं है। यानी कि एक्सरसाइज तो आपको करनी ही करनी है। अगर आप चाहते हैं आपकी स्किन, आपकी पूरी की पूरी जो बॉडी है वो एक्टिव रहे, यंग रहे, Firm रहे, स्टिफ रहे, तो इसके लिए एक्सरसाइज करना बहुत ज़रूरी है, अनिवार्य है। इसीलिए एक्सरसाइज कीजिए और फिर इस टॉपिकल एप्लीकेशन को ट्राई कीजिए and then see the magic for yourself. Exercising is a must. All the best with that. Workout ज़रूर करना है। फॉर द रेमेडी, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जिसका इस्तेमाल यहाँ पर हम कर रहे हैं, जो कि आपकी स्किन को नरिश करने वाला है, स्टिफ करने वाला है, Firm करने वाला है, वो सारे इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स देने वाला है, आपकी स्किन में कोलाजन को दोबारा से यू नो हेल्प आउट करने वाला है कि चलिए भैया दोबारा बनिए and just give the firmness that we are asking for. वो है flax seeds powder. Now हमने अभी तक फ्लैक्स सीड्स से जेल एक्सट्रैक्ट किया था और इस जेल का इस्तेमाल किया था। आज हम पाउडर का इस्तेमाल करने वाले हैं। इसके लिए ऑब्वियसली आपको दो बड़े चम्मच flax seeds चाहिए, जिनको हिंदी में अलसी के बीज कहा जाता है। आपके नियर बाय ग्रोसरी में, किराने के शॉप पे आपको आसानी से मिल जाएगा, कोई परेशानी नहीं है। कहीं पर बीज बड़े होते हैं, कहीं पर बहुत छोटे होते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप आसानी से जो वैरायटी अवेलेबल है उसको लेकर आ जाइए। आप इसको हल्का सा टॉस कर लीजिए गरम पैन में, ताकि इसका जो मॉइस्चर कंटेंट है वो हट जाए। हमें इसे भूनना नहीं है, हमें इसे पकाना नहीं है, सिर्फ इतना कि इसका मॉइस्चर कंटेंट कंप्लीटली हट जाए। आप इसको हल्का सा गरम पैन में टॉस कर लेंगे। जब ये थोड़ा ठंडा हो जाए, इसको आप एक मिक्सिंग जार में ले लीजिए, blending jar, whatever you have.
और अच्छे से ग्राइंड कर लीजिए। जब आप इसको ग्राइंड कर लेंगे तो ये पाउडर में तब्दील हो जाएगा, जैसा कि यहाँ आपको दिख रहा है। और इसके बाद आपको इसे सीव करना है, आपको इसे छानना है। क्यों छानना है? देखिए, flax seeds जो अलसी के बीज होते हैं, इसका छिलका बहुत थिक होता है और अच्छे से ग्राइंड नहीं होता, इसीलिए हम इसको हटा देंगे और अंदर का जो पावर कंटेंट है वो हमें चाहिए। तो छानने की वजह से अंदर का जो रियल इम्पोर्टेंट चीज़ है जो हमें चाहिए वो छनकर बाहर आ जाएगा और जो छिलका है वो छन्नी में अलग रह जाएगा। इस छिलके का इस्तेमाल आप इसको सुखा मतलब भिगा के थोड़ा सॉफ्टन करके एज स्क्रब भी कर सकते हैं, लेकिन प्लीज़ मेक श्योर कि आप अपनी स्किन को रगड़ ना लें, अच्छे से थोड़ा सॉफ्टन होने दीजिए, उसके बाद ही इसका इस्तेमाल कीजिएगा। ये जो पाउडर है इसको आप एक अच्छे से एयर Tight कंटेनर में स्टोर करके रख लीजिए। आप इसको किसी भी फेस पैक में, किसी भी प्रकार के फेस वॉश में, या जस्ट you know कुछ नहीं चाहिए आपको, बस यही पाउडर चाहिए, हल्का सा पानी में मिलाइए और मुंह धो लीजिए। You are going to feel the difference. आपको इतना रिफ्रेशिंग अपनी स्किन पर लगेगा क्योंकि ये बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपकी स्किन पर देता है। Flax seeds के बारे में I need not tell you, इसमें बहुत सारे you know beautiful fatty acids होते हैं जो कि आपकी स्किन की हेल्थ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, बहुत ही खूबसूरत होते हैं। जब आप इसका इस्तेमाल रेगुलर बेसिस पर अपनी स्किन के लिए करते हैं तो आपकी स्किन इतनी खूबसूरती के साथ इसको एक्सप्रेस करती है कि आप इसको मैं शब्दों में नहीं बता सकती हूँ, आपको ट्राई ही करना पड़ेगा टू सी द मैजिक कि ये क्या कर सकते हैं। जब आपका पाउडर बनकर रेडी हो जाए आप इसको अलग से रख दीजिए। मेरा flax seeds का जो पाउडर है वो बना हुआ है, बट आपको दिखाने के लिए मैंने नया बैच यहाँ पर प्रिपेयर किया है। आप चाहें तो ज़्यादा बनाकर रख सकते हैं, एयर Tight कंटेनर में ये ख़राब नहीं होगा। ऑल्सो सेकेंड इंग्रेडिएंट जिसका इस्तेमाल यहाँ पर आपको करना है वो है lemon peel. जी हाँ, नींबू का रस नहीं, बहुत सारे लोगों को काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है कि हम नींबू का रस चेहरे पर नहीं लगा सकते, स्पेशली द सेंसिटिव पीपल जिनकी स्किन सेंसिटिव होती है, आई मीन, तो वो लोग इसका इस्तेमाल नहीं करते हैं, विच इज़ एब्सोल्युटली फाइन। आप जिसके लिए कंफर्टेबल नहीं हैं आप इस्तेमाल ना करें। लेमन का जो पील होता है इसमें बहुत खूबसूरत मात्रा में एस्कॉर्बिक एसिड होता है, विटामिन सी होता है, जिसका इस्तेमाल अपने आप अपनी स्किन को इवन टोन करने के लिए कर सकते हैं। मैंने आपको कई बार बताया है कि आपकी स्किन आपका गहना है, आपकी एक्सेसरी है, आपको कोई कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है अगर आपकी स्किन क्लीन है तो। lemon peel जो होता है ये एग्जैक्टली वही काम करता है, आपकी स्किन को इवन टोन प्रोवाइड करता है। जितने भी पिगमेंटेशन, ब्लेमिशेस या जो भी परेशानी आपकी स्किन पर है इसको सबसाइड करता है। जी हाँ, तो यानी कि flax seeds का जो पाउडर है वो आपकी स्किन को टाइटन कर रहा है और ये जो पील है ये आपकी स्किन पर मौजूद किसी भी परेशानी को फिक्स कर रहा है। इवन if अगर आपके चेहरे पर एक्ने है या किसी भी तरह का ब्रेकआउट आ जाता है उसमें भी आपको हेल्प करता है। Not only that, lemon peel में होता है अल्फा हाइड्रोक्सिल एसिड जो कि कई लेयर नीचे तक जाता है। तो जब आप flax seeds powder का इस्तेमाल अपनी स्किन पर lemon peel के पेस्ट के साथ करते हैं तो वो कई लेयर डाउन जाता है और ना सिर्फ आपकी टॉप मोस्ट लेयर बल्कि कई लेयर्स को वो स्टिफनेस, वो फर्मनेस प्रोवाइड करता है, जिसके लिए आप ये सारे के सारे मशक्क़त कर रहे हैं। आप जैसे कन्वीनियंट, अ, फील करते हैं, जैसे कंफर्टेबल फील करते हैं, आप इसका पील एक्सट्रैक्ट कर लीजिए। भले ही आप, अ, नींबू अच्छे से यूज़ करके फिर इसका अंदर से जितना भी लेफ्ट आउट है उसको हटा के तब, तभी भी यूज़ कर सकते हैं। अदरवाइज फ्रेश लेमन को आप पील आउट करके इसका जो पील है वो ले सकते हैं। इसके बाद आप इस lemon peel को अच्छे से वॉश करके एक कप में ले लीजिए। अब चाहे आप इसको नॉर्मल वाटर में सोक कीजिए या फिर आप, अ, रोज़ वाटर में सोक कीजिए, it is all up to you. अगर आप इसको ओवरनाइट सोक कर सकते हैं तब तो बहुत ही बढ़िया, क्योंकि इसका जो पील है वो बिल्कुल लूज हो जाएगा और जब आप ग्राइंड करेंगे तो एक बारी में ग्राइंड हो जाएगा। मैंने ओवरनाइट सोक नहीं किया, मैं इमीडिएट आपको सिर्फ रिप्रेजेंटेशन के लिए दिखा रही हूँ। तो मैंने सिर्फ पाँच दस मिनट के लिए ही इसको सोक किया और उसके बाद अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। और ग्राइंड करने के बाद ये कुछ ऐसा तब्दील हो गया, छोटे-छोटे से ग्रैन्यूल्स आपको दिखेंगे क्योंकि ये सोक्ड नहीं है। जब आप इसको सोक कर लेंगे तो बहुत ही सॉफ्ट ग्रैन्यूल्स होंगे, होंगे तभी भी, पर बहुत ही सॉफ्ट होंगे और आपको कोई परेशानी, परेशानी तो इसमें भी नहीं होगी। लेकिन yes, it is extremely fresh and बहुत ही ज़्यादा यू नो ब्यूटीफुल कंटेंट था। तो आप जैसे कंफर्टेबल हैं वैसे आप ले सकते हैं। Now for the face pack जो आपको अपने लिए प्रिपेयर करना है, इसमें आपको चाहिए दो बड़े चम्मच flax seeds का पाउडर जो हमने बनाया था, और यही जो हमने अभी ग्राइंड किया है lemon peel का, अ, रस, ये आप इसमें डालेंगे और एक अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे। सारा एक साथ ना डालें, थोड़ा-थोड़ा करके डालें और एक पेस्ट लाइक कंसिस्टेंसी आप यहाँ पर अचीव कर लीजिए। ये जो पेस्ट बनकर रेडी हुआ है यही है हमारा मैजिकल पोशन जो आपकी स्किन को वो टाइटनिंग देगा, वो ब्यूटीफुल सा ग्लो देगा और जो आप फर्मनेस अपनी स्किन पर चाहते हैं वो प्रोवाइड करेगा। इस ब्लेंड को आप बनाकर फ्रिज में रख सकते हैं फॉर कंप्लीट वन वीक और इसमें कोई भी चेंज नहीं आएगा। हाउएवर, आपने यहाँ पर जो lemon peel का, अ, यू नो पेस्ट डाला है, इसकी पोटेंसी कम होती है वक्त के साथ। ऑब्वियसली विटामिन सी मैंने आपको बताया काफ़ी अनस्टेबल होता है, इस वजह से वो ज़्यादा लंबे समय तक सस्टेन नहीं करेगा। इसीलिए अगर आप हर बार फ्रेश बना सकें तब तो कहने ही क्या, बहुत ही अच्छे रिजल्ट आपको दिखेंगे। पर अगर आप कोई बहुत बिजी पर्सन है कि भाई हम तो हर बार फ्रेश नहीं बना सकते, तो आप इसको फ्रिज में रख सकते हैं एक वीक के लिए, कोई परेशानी नहीं है। शायद रिजल्ट में उन्नीस बीस का फ़र्क हो, लेकिन यूजेबल डेफिनेटली है। अब बात करते हैं कि एप्लीकेशन आपको कैसे करनी है। सबसे पहला स्टेप जो आपको करना है वो है अपने चेहरे को अच्छे से वॉश करना है। क्या हम इसे रात को कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन अगर आप मॉर्निंग आवर्स में इसको करते हैं तो बिलीव मी, आप वो फर्मनेस, वो स्टिफनेस जो अपनी स्किन के लिए है उसको सुबह ही लॉक कर देते हैं, फिर दिन भर आप जो मर्जी कीजिए। This is my personal suggestion, बाकी आप जैसे कंफर्टेबल हैं वैसे कर सकते हैं।
फॉर द एप्लीकेशन चेहरे को अच्छे से वॉश कर लीजिए। आप जिस फेस वॉश के लिए कंफर्टेबल हैं उसका इस्तेमाल कीजिए। ज़रूरी नहीं है कि आपको DIY face wash ही करना है। जिससे आप रोज़ाना मुंह धोते हैं उससे मुंह धो लीजिए। इसके बाद आपको अपनी स्किन को टोन करना है। अब टोन कैसे करें? या तो अगर आप कोई टोनर अपने लिए इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसका इस्तेमाल कीजिए इस पॉइंट पर। अदरवाइज गुलाब जल is the best alternative, her skin type के लिए काफ़ी अमेजिंग होता है। इसको आप अपने चेहरे पर लगा लीजिए। टोनर एक्चुअली आपके स्किन के जो पोर्स होते हैं उसको टोन कर देता है, उसको एकदम से you know जो उसकी सही ओरिएंटेशन पे वो होना चाहिए उस पर ले आता है। दिन ढलते ढलते आपकी स्किन की जो टोनिंग है वो सबसाइड हो जाती है और आपकी स्किन काफ़ी saggy हो जाती है। इसी चीज़ को हम लॉक करने वाले हैं। तो पूरी स्किन को अच्छे से टोन करने के बाद जब ये सूख जाए, जी हाँ, नेचुरली इसको सूखने देना है ताकि स्किन पर जो टोनिंग एक्सरसाइज है वो अच्छे से हो सके। इसके बाद आपको इसी फेस पैक को लेना है और अपवर्ड पोजीशन में अपनी पूरी की पूरी स्किन पर लगाना है। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आप नीचे की तरफ ना लगाएं, क्योंकि जिस पोजीशन में आप इसको लगाएंगे आपको लेटर ऑन वही सेंसेशन अपनी स्किन पर you know महसूस होगी। आप ट्राई करके देखिएगा। मैं हमेशा कहती हूँ मेरी बातों पर विश्वास मत कीजिए, दिस इज माई इंटरप्रिटेशन जब मैंने इस्तेमाल किया था। आप ट्राई कीजिए और देखिए अपने आप के लिए कि क्या ऐसा होता है या नहीं। आप इसको ऊपर की तरफ अप्लाई करेंगे so that the stiffness is maintained. और इसके बाद जब पूरे चेहरे पर अच्छे से आप लगा ले, गर्दन पर you know नीचे से ऊपर की तरफ लगाइए प्रॉपरली। इसके बाद आई वुड सजेस्ट कि आप लेट जाइए। अब लेटना क्यों है? लेटने का पर्पस यहाँ पर है कि हम ग्रेविटेशन से हेल्प मांग रहे हैं। जी हाँ, जब आप लेटते हैं तो एक नेचुरल स्ट्रेच आपकी स्किन को मिलता है। आप चाहें तो तकिए पर सो सकते हैं, अगर कंफर्टेबल हैं तो विदाउट तकिया लेटिए, क्योंकि ज़्यादा आपको you know firmness मिलेगी और पीछे की तरफ होगा। जब आपकी स्किन हल्की हल्की सूखने लगे तो आप दोबारा से गुलाब जल इस पर स्प्रे कर सकते हैं, अगर आपके पास टाइम है तो। नहीं है तो एब्सोल्युटली फाइन, इसके बाद आप नेक्स्ट स्टेप पर जा सकते हैं। पर अगर समय है तो गुलाब जल लगा के वापस लेट जाइए और थोड़े और समय के लिए आप इसको अपने चेहरे पर रहने दीजिए। आधे घंटे तक आप इसको अपने चेहरे पर लगा रहने दे सकते हैं, इसमें कोई परेशानी आपको नहीं महसूस होगी। इट्स वेरी जेंटल और बहुत ही आसान रिजल्ट्स आपको इससे दिखते हैं। जितनी भी देर के लिए आप कंफर्टेबल हैं आप इसको अपने चेहरे पर लगा रहने दे सकते हैं और उसके बाद आप फिर से गुलाब जल अपने चेहरे पर अच्छे से लगाएंगे, हल्का सा इसको you know semi dry कर लेंगे और उसके बाद आप अपने चेहरे पर बहुत ही खूबसूरती से मसाज करेंगे इन दी अपवर्ड डायरेक्शन। मैंने आपसे कहा इसके अंदर बहुत ही खूबसूरत सा एबिलिटी है कि जिस तरह आप अपनी स्किन को ले जाते हैं ये उसको उसी तरह से रहने देता है for a very longer period of time, और रेगुलर करते हैं तो ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। इसीलिए आप अच्छे से ऊपर की तरफ मसाज कीजिए। अगर आप नहीं जानते हैं कि कैसे मसाजिंग करनी है, how it is to be done, तो आप मेरी इस वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं, जहां पर मैंने स्टेप वाइज आपको दिखाया है कि क्या-क्या स्टेप्स आप अपनी स्किन के फेस फैट को कम करने के लिए कर सकते हैं। वहां पर भी एग्जैक्टली यही एक्सरसाइजेज यूज होती हैं, इसीलिए आप इसको रेफर कर सकते हैं।
और अच्छे से अपनी स्किन को यू नो पूरा वो स्ट्रेच देने के बाद अब आप अपने स्किन को अच्छे से वॉश ऑफ कर सकते हैं, पानी बचा सकते हैं और वाइप ऑफ कर लीजिए पहले पूरा और फिर फेस स्प्लैश कर लीजिए। अदरवाइज जैसे आप कंफर्टेबल हैं वैसा कीजिए, पर डू सेव वाटर। जैसे ही आप अपने चेहरे को अच्छे से वॉश ऑफ कर लें, वो नेचुरल मॉइस्चर जब तक आपके चेहरे पर है, आपको फिर से अपनी स्किन को अच्छे से टोन करना है and this is going to be the last step. ये जो आप टोनिंग कर रहे हैं इसको आप नेचुरली सूखने दीजिए, आपके एक एक सेल को टोन अप होने दीजिए, वो फर्मनेस, वो टाइटनेस आने दीजिए जिसके लिए आपने ये सारा का सारा प्रोसीजर किया है। हमने जो lemon peel का इस्तेमाल किया है वो आपके जो, अ, टोनिंग है, एज इन, अ, स्किन टोन, यानी कि कलर की यहाँ पर बात हो रही है, उसको भी इवन करता है। तो अल्टीमेटली ये कंप्लीट पैकेज है जो कि आपके स्किन के पिगमेंटेशन, डार्क स्पॉट्स, इन पर भी काम कर रहा है और flax seeds powder आपके स्किन की वो जो फर्मनेस है, वो जो स्टिफनेस है, उस पर काम कर रहा है। तो all in all this is one of its kind remedy जो कि आपको गजब के रिजल्ट्स दे सकता है। क्या इसके कोई साइड इफेक्ट हैं? सेंसिटिव स्किन वालों को I would not suggest, please take a patch test and if you are comfortable तभी आप इसका इस्तेमाल कीजिए, अदरवाइज नो। ऐसा कोई साइड इफेक्ट नहीं है जो मैं यहाँ पर आपको बता सकती हूँ। ऑब्वियसली अगर आप ऑलरेडी एलर्जिक हैं तब तो आप नहीं इस्तेमाल करेंगे, बट अगर आपकी नॉर्मल स्किन है तो डेफिनेटली गो फॉर इट, कोई परेशानी आपको नहीं होगी। सात दिन लगातार करना है जी, बिल्कुल आपको सात दिन बिना नागा किए हर दिन इसको करना है। दिन में दो बार नहीं, सिर्फ मॉर्निंग आवर्स में कर लीजिए। दिन भर आपकी स्किन काफ़ी अच्छी रहने वाली है और कोई परेशानी आपको नहीं होगी। सात दिन के बाद क्या करें? सात दिन के बाद जब आपको आपकी Firm स्किन दिख जाए, इसके बाद you can suit yourself. तीन चार दिन का आप, अ, गैप लेंगे एंड उसके बाद आप जैसे कंफर्टेबल हैं, आप ऑल्टरनेट डेज कंफर्टेबल हैं, आप तीन दिन में एक बार कंफर्टेबल हैं, इस प्रकार से आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं and you can have the best of results for yourself. क्या हम हर बार फ्रेश प्रिपेयर करें? मैंने हमेशा कहा है, मैं हमेशा, अ, फ्रेश इंग्रेडिएंट्स को तवज्जो देती हूँ कि आपको वैसे ही इस्तेमाल करना चाहिए, बाकी आपकी मर्जी है। अगर आप बना कर रखना चाहते हैं तो वो भी पॉसिबल है, नो प्रॉब्लम, बट फ्रेशनेस की बात कुछ और ही होती है। तो आशा करती हूँ आप सभी को ये प्रेजेंटेशन समझ में आई होगी, समझ में आया होगा कि ये कैसे मैजिक कर सकता है। So do take the challenge for yourself और नीचे लिखकर हमें बताइए ताकि हम भी आप पर नज़र रख सकें कि कौन-कौन ये चैलेंज ले रहा है और आपके रिजल्ट्स को देख सकें कि कैसा आपको महसूस हुआ, क्या एक आपका एक्सपीरियंस रहा। And we would all love to hear from all of you. तो आप अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। वीडियो पसंद आई है तो do give it a thumbs up, नए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाइएगा। अगर फ्रेंड सर्कल में कोई है जिसको इस वीडियो की आवश्यकता है तो उनके साथ इसको अवश्य शेयर कीजिएगा। मैं आप सभी से मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में विद समथिंग मैजिकल। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, खुश रहिए और preity prerna के सभी चैनल से जुड़े रहिए। I love you all, take really good care of yourself.